ओम श्री गणेशाय नमः। आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कन्या राशि के बारे में। आने वाले अगले तीन दिन 20 मार्च से लेकर 22 मार्च तक का समय आपके लिए कैसा रहने वाला है। दोस्तों, हमारा राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। यह समय चैत्र मास के कृष्ण पक्ष का समय है और कन्या राशि वालों के लिए बेहद खास और शानदार है। चलिए शुरुआत करते हैं 20 तारीख शुक्रवार से। 20 तारीख शुक्रवार को द्वादशी तिथि रहेगी। दोपहर तक श्रवण नक्षत्र होगा, उसके बाद धनिष्ठा नक्षत्र प्रारंभ होगा। इस दिन चंद्रमा मकर राशि से गोचर करेंगे। दिन में चंद्रमा का नक्षत्र और सायंकाल में मंगल का नक्षत्र रहने वाला है। कन्या राशि वालों, बहुत बड़ी मात्रा में धन लाभ और कामयाबी शुक्रवार को मिलने वाली है। शुक्रवार के दिन आपको अपने व्यापार कारोबार में जबरदस्त मुनाफा हो सकता है। यह समय डेली इनकम बढ़ते हुए दिखाई देगी। इस दिन आपको बड़े पुराने अधूरे काम भी बनते हुए दिखाई देंगे। यह समय आपको आगे बढ़ा सकता है। अपने अधूरे कामों में आप आगे बढ़ने वाले हैं। व्यापार कारोबार के लिए नए लोगों से मुलाकात हो सकती है। नए निवेश के लिए समय बहुत शानदार है। इन्वेस्टमेंट के मामलों में आप लकी साबित होंगे। वैवाहिक जीवन इस दिन खुशहाल रहेगा। इस दिन आपके खर्चों पर रोक लगेगी और समय आपको मजबूत करेगा। जॉब करने वालों को अपनी जॉब में मान सम्मान मिलते हुए दिखाई देगा। कार्यस्थल पर माहौल बहुत अच्छा बना रहेगा। अपने साथियों का और सीनियर्स का साथ भी आप पाने वाले हैं। दिन के समय में सितारा बहुत ज़्यादा बुलंद रहेगा। हालांकि शाम के समय में थोड़ी बहुत भागदौड़ आपकी बढ़ सकती है। इस दिन आपकी लव लाइफ भी खास रहेगी। इस दिन विद्यार्थियों को जिनके एग्जाम है उन्हें बड़ी सफलता प्राप्त होगी। दोस्तों, किसी भी तरह के एग्जाम इंटरव्यू को शुक्रवार के दिन आप क्लियर कर सकते हैं। शुक्रवार को दिन के समय में गुप्त धन की प्राप्ति लॉटरी के द्वारा भी हो सकती है। इस दिन आपकी धन संबंधी समस्याएं दूर होंगी। रुका फंसा धन मिलेगा और आगे बढ़ने के बहुत से मौके आपको मिलने वाले हैं। समय आपके अनुकूल होगा, आपके लाभ में वृद्धि होगी। अपने बड़ों का साथ आप पाने वाले हैं। माता-पिता का आशीर्वाद भी प्राप्त होगा। आपकी सेहत भी अच्छी रहेगी और मन भी प्रसन्न रहेगा। बात करें 21 तारीख शनिवार की, इस दिन त्रयोदशी तिथि रहेगी। धनिष्ठा नक्षत्र होगा। चंद्रमा कुंभ राशि से गोचर करेंगे।
पूरे दिन मंगल का नक्षत्र रहने वाला है। कन्या राशि वालों, विदेशी कामों में लाभ की प्राप्ति होगी। जन्म स्थान से दूर रहने वालों को फायदा मिलेगा। शुभ समाचार मिलते हुए दिखाई देंगे। इस दिन लंबी दूरी की यात्राएं हो सकती हैं। आपको अपने घर से दूर भी जाना पड़ सकता है। मनपसंद चीजें आप इस दिन प्राप्त करेंगे। धन की स्थिति अच्छी होगी, हालांकि मेहनत भी बढ़ते हुए दिखाई देगी। ट्रैवलिंग अधिक हो सकती है। जोश उत्साह बना रहेगा। काम करने की गति भी बनेगी। आपकी सोच बहुत सकारात्मक रहेगी। कॉन्फिडेंस अच्छा रहेगा। नए कामों की शुरुआत के लिए धन की व्यवस्था होगी और कर्ज भी समाप्त होंगे। इस समय में पुरानी बीमारियों से छुटकारा मिलेगा। हालांकि इस समय में आपको अधिक मेहनत और भागदौड़ करनी पड़ सकती है, इसलिए आपको कुछ मामलों में सब्र और धैर्य भी बनाए रखना होगा। शनिवार के दिन किसी भी काम में बहुत ज़्यादा जल्दबाजी ना करें। शनिवार के दिन वाद विवाद करने से आपको बचना है। मीठे बनकर अपने काम निकलवाने का प्रयास करना होगा। इस दिन मुकदमेबाजी में आपकी जीत हो सकती है, लेकिन आपको नए व अनजान लोगों से दूरी बनाकर चलना होगा। बात करें 22 तारीख रविवार की, इस दिन चतुर्दशी तिथि रहेगी। शतभिषा नक्षत्र होगा। चंद्रमा कुंभ राशि से गोचर करेंगे। राहु का नक्षत्र रहने वाला है। आपकी सोच रविवार को बहुत बड़ी हो सकती है। रविवार के दिन मन में बहुत सी नई इच्छाएं उत्पन्न होंगी। इस दिन आपको अपने कामों की तरफ फोकस्ड रहना चाहिए। आपकी कंसंट्रेशन कैसे बेहतर हो, ऐसा प्रयास रविवार को करना होगा। रविवार के दिन मन में भटकाव नहीं आने चाहिए। रविवार के दिन आपको लेन देन में सावधानी रखनी होगी। अपने व्यापार कारोबार के लिए रिस्क लेने से बचना होगा। रविवार के दिन आपको गाली गलौच करने से भी बचना है। इस दिन वाद विवाद, लड़ाई झगड़े हो सकते हैं और सेहत पर भी बुरा असर पड़ सकता है। दोस्तों, अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगे, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और सच्चे मन से ओम श्री गणेशाय नमः जरूर लिखें।